चलिए बेटा हम लोग शुरू करते हैं। तो यहाँ पे हम लोग स्टार्ट करने वाले हैं बेटा अपनी एक्सरसाइज 10.2। तो बेटा 10.2 में जितने भी क्वेश्चन हैं हम लोग इसको वन शॉट वीडियो में कवर करेंगे, लेकिन इस एक्सरसाइज को स्टार्ट करने के लिए हम लोग सबसे पहले यहाँ पे पाँच छः सात कुछ थ्योरम मिलेंगी। आइए इसको हम लोग सबसे पहले क्या कर लेते हैं, इनको हम लोग स्टडी कर लेते हैं, उसके बाद हम लोग फटाका अपनी शुरू करते हैं एक्सरसाइज यानी कि 10.2। अच्छा, इसकी जो 10.1 वीडियो थी हमने उसमें काफी ज्यादा कुछ बेसिक कवर किया कि सर्कल क्या होता है, कोड क्या होती है, इसका डायमीटर क्या होता है, सब कुछ, आर्क क्या होता है, सब कुछ डिस्कस किया है। अगर उसको आप ना देखा ना देखे हो तो उसको देख लीजिए, so that you can understand this this exercise better, आप लोग उसको अच्छे समझ पाएंगे। चलिए तब भी हम लोग क्या करते हैं, हम यहाँ पे शुरू करते हैं। सबसे पहले समझने वाले यहाँ पे क्या है, अपनी थ्योरम नंबर वन। क्या कहती है थ्योरम नंबर वन? तो मेरे साथ आप आ जाइए बेटा, आइए समझते हैं थ्योरम नंबर वन क्या कहती है। आइए देखिए क्या कहती है। कह रहा कि इक्वल कोल्ड, कोल्ड क्या होती है आपको समझ, आप समझ चुके होंगे, जैसे ये सर्कल है तो सर्कल ये हमारे पास और ये क्या है, दोनों कोल्ड है, ठीक है ना। तो कह रहा है कि equal chord of a circle subtend equal angle at the centre. देखो क्या लिखा हुआ है, देखो मैं आपको बताता हूं। कह रहा कि अगर हमारे पास कोई सर्कल, देखो ये हमारे पास सर्कल है, तो उस सर्कल में अगर हमारे पास में एक ये हमारे पास कोल्ड है और एक ये कोल्ड है, अगर ये दोनों इक्वल हैं तो इनके माध्यम से बने हुए जो सर्कल पे एंगल होंगे ना, यानी इधर वाला और उधर वाला, ये दोनों इक्वल होंगे। जैसे जैसे मान लो ये हमारे पास क्या एक सर्कल है, ये हमारे पास क्या है सर्कल है, तो हमने कहा कि ये मान लो सेंटर है, तो एक कोल्ड हमने ये ले लिया, एक कोल्ड हमने क्या किया ये ले लिया, दो कोल्ड हमने ले लिए। अब इसको मैंने क्या किया, यहाँ सेंटर से ऐसे मैच कर दिया, इसको सेंटर से मिला दिया। तो मैंने कहा कंडीशन दिया, जैसे मान लो ये ए है, ये बी है बेटा, ये हमारे लिए सी है, ये मेरे लिए डी है, ये वाला पॉइंट हमारे पास क्या सेंटर वाला ओ मान लो। तो ये क्या कहती है थ्योरम, मैं आपको फिर से समझा दे रहा हूं। अगर कह रहा कि हमारे पास ए बी यानी कि जो ए बी कोल्ड है यानी ये वाली, और यानी कि हमारे पास जो डी सी है, डी डी सी, अगर ये दोनों इक्वल हैं बेटा, यानी ये वाला और ये वाला अगर दोनों इक्वल हैं तो इनके एंगल भी क्या होंगे, इक्वल हो जाएंगे, यानी कि ए ओ बी, यानी कि ए ओ बी वाला जो एंगल है और इधर से डी ओ सी यानी कि हमारे पास में डी डी ओ सी यानी कि डी डी ये वाला ओ सी यानी कि डी ओ सी, ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, बराबर हो जाएंगे। ये हमारी क्या है, थ्योरम नंबर वन है। समझ में आ गया, बहुत बढ़िया। चलिए आगे देखिए। अच्छा बेटा, अब कुछ लोगों को, बच्चों को कभी प्रॉब्लम होती है बेटा, जैसे हमने यहाँ पे देखो ध्यान से ए ओ बी लिखा है, आपको पता होगा कि जैसे यहाँ पे एंगल लिखा है तो जो बीच में होता है हम उसकी बात करते हैं, तो यहाँ पे ओ की बात हो रही है, तो हम चाहें तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं आर बने थवा, बस आप यानी ओ वाले यहाँ पे जो सेंटर पे एंगल बना ओ की बात कर रहे हैं तो बीच में ओ आना चाहिए। आप इसी चीज को ऐसे भी लिख सकते थे ओ, यानी यहां शुरू कर सकते हैं आप लोग, यानी कि बी ओ ए, यानी कि जो बी ओ ए हमारे पास में एंगल है ये क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा हमारे पास में। यहाँ डी डी ओ सी बोले तो यहाँ पे आप उल्टा भी बोल सकते हैं सी ओ डी, यानी कि सी।
ओ डी, यानी कि ये हमारे पास क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। बात समझ में आ गया? तो आप इसको ऐसे भी बोल सकते हैं। तो ये हमारे पास थी बेटा थ्योरम नंबर वन। चलिए हम लोग थ्योरम नंबर टू की ओर बढ़ते हैं। चलिए स्क्रीनशॉट लेना चाहते हैं आप ले लीजिए, हम लोग आगे बढ़ते हैं। चलिए बेटा तो हम लोग यहाँ पे थ्योरम नंबर दो समझते हैं क्या लिखी हुई है। लिखा है the perpendicular from the centre of a circle to the chord bisect the chord. क्या कहता है देखो बेटा, बाइसेक्ट मतलब होता है बराबर दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर देना, बांट देना। कह रहा कि बेटा अगर हमारे पास में कोई भी एक सर्कल है, कोई भी सर्कल है, तो अगर सर्कल में ये मान लीजिए सेंटर है और बेटा मान लीजिए ये हमारे पास में क्या है, एक यानी कि कोल्ड है। देखिए ध्यान से यहाँ पे क्या है, कोल्ड। तो कह रहा कि अगर मैं एक लाइन यानी कि सेंटर से परपेंडिकुलर डालूं किस पर, इस यानी कि कोल्ड पर, तो ये कोल्ड क्या होती है, यानी बाइसेक्ट होता आती है, यानी कि दो इक्वल भाग में क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। जैसे मान लो ये ओ है, ये हमारे पास ए पॉइंट है, ये हमारे पास बी पॉइंट है, और मान लीजिए जहां पे बाइसेक्ट किया वहां पे कितना है पास में सी है। तो ये अगर हमारे पास में क्या हो जाएगा इस कंडीशन में, ये A C, A C equal to क्या हो जाएगा हमारे पास में, यानी कि सी बी हो जाएगा, या फिर यानी कि सी बी हो जाएगा। यानी कि ये वाला क्या करेगा, अगर ये परपेंडिकुलर है नब्बे एंगल पे आ रहा है, तो ये जो हमारे पास होगी वो क्या होगी, इक्वल दो पार्ट में, यानी कि जो कोल्ड होगी इक्वल दो पार्ट में क्या हो जाएगी, डिवाइड हो जाएगी। चलिए बेटा तो हम लोग यहाँ पे क्या करेंगे, अपनी थ्योरम नंबर तीन देखते हैं क्या कहती है। चलिए पढ़ लीजिए क्या लिखी है, इक्वल कोल्ड। इक्वल कोल्ड देखिए ध्यान से, गिवन फिगर में हमारे पास कोल्ड कौन है बेटा, ये भी यानी कि कोल्ड है, ये कोल्ड है, तो कह रहा है कि दोनों कोल्ड क्या है, इक्वल है, ठीक है। तो कह रहा है कि equal chord of a circle are the equidistant from the centre. तो कह रहा है कि अगर हमारे पास एक सर्कल में दो हमारे पास क्या है बेटा, दो कोल्ड हैं और अगर ये बराबर हैं, यानी कि ए बी यहाँ पे क्या है बेटा, यहाँ पे क्या है, यहाँ पे ए बी ये वाली हमारे पास में इक्वल टू, ये क्या हमारे पास में सी डी, अगर ये दोनों बराबर हैं, अगर दोनों कोल्ड बराबर हैं, तो इन दोनों जिस भी पोजीशन पे होंगे ना, उस पोजीशन पे सेंटर से दूरियां इनकी भी बराबर होंगी। अगर सेंटर को हम यहाँ पे ओ मान लें तो ओ जो एल है ये यानी कि ओ एम के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा, ओ एम के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। अगर ना समझ आओ फिर से मैं डायग्राम बना के दिखा दे रहा हूं। देखिए ध्यान से, जैसे मान लीजिए हमारे पास सर्कल है और सर्कल मान लीजिए सेंटर है, अगर मैं इसमें दो कोल्ड बना लूं, जैसे मान लीजिए एक कोल्ड हमारे पास में ए बी और दूसरी कोल्ड हमारे पास है सी और यहाँ पे हमारे लो डी, तो कह रहा कि अगर मान लीजिए कि जो ए बी बराबर हमारे पास सी डी है, अगर यानी कि जो कोल्ड अगर इनके बराबर हैं, इक्वल हैं, तो ये यानी कि जो कोल्ड होंगे ना ये सेंटर से भी क्या होंगे, बराबर डिस्टेंस होंगे। अगर ये मैं ओ मान लूं, ये एल मान लूं, अगर मैं इसको एम मान लूं, तो यानी कि जो ओ एल है वो बराबर हो जाएगा हमारे पास इसके ओ एम के, ऐसा होगा। ये आपकी थ्योरम नंबर तीन है बेटा, ले लीजिए। हम लोग थ्योरम नंबर क्या देखते हैं यहाँ पे, यानी कि पांच चार देखते हैं। तो थ्योरम नंबर चार देखिए बेटा आपके सामने आ गई, ये देखिए ध्यान से। अब थ्योरम नंबर चार देखिए काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, इसको मैं यानी आपको सबको समझाता हूँ, ध्यान देखिए क्या है। देखो बेटा क्या मैं आपको समझाता हूँ, डायग्राम में देख लो क्या है। देखो ये हमारे पास क्या है बेटा, एक कोल्ड है और ये हमारे पास क्या सेंटर है। तो कोल्ड से दो एंगल बने हैं, एक बना हुआ है देखिए सेंटर पे बना हुआ है और इसी वाली कोल्ड से एक क्या है इसके सरकमफ्रेंस पे एंगल बना हुआ है। तो इस वाले एंगल और इस वाले एंगल में एक रिलेशन होता है, क्या जो बेटा ये वाला एंगल, ये ओ एंगल कैसे लिखेंगे, ए ओ बी लिख लो या तो फिर बी ओ ए लिख लो, कैसे भी लिख लो, बस बीच में सेंटर में ओ आना चाहिए। देखो तो मैं इसको ऐसे लिख लेता हूँ, ए यानी कि ये वाला और ए ओ बी, ए ओ बी इसको ऐसे लिख लेते हैं। तो जो ओ वाला एंगल यानी ये, ये वाला एंगल है, ऐसा देखा गया एक्सपेरिमेंटली, ऐसा देखा गया, लोगों ने देखा यानी कि ये एक सर्कल में कि जो सेंटर पे एंगल बनता है ना, ये टू टाइम्स होता है अगर सेम कोल्ड से एक उसके सरकमफ्रेंस पे एंगल बना हो। कैसे लिखेंगे इसको, ए सी बी यानी कि ए सी बी। ये देखिए ध्यान से, इस बीच यही चीज यहाँ पे लिखी हुई है कि अगर हमारे पास में एक सर्कल है और सर्कल में एक सेंटर है और ये मान लो हमारे पास कोल्ड है, तो कोल्ड के माध्यम से जो यहाँ वाला एंगल होगा ना, उसी सेम कोल्ड से सरकमफ्रेंस पे जो एंगल होगा ये वाला, इन दोनों में क्या रिलेशन होता है, वैसे साफ साफ दिख भी रहा है कि ये देखो बड़ा एंगल है, यहाँ से लेके यहाँ तक है और ये केवल इतना ही एंगल है। तो ये एंगल क्या होता है, इससे दुगना होता है। यानी यहाँ पे अगर मान लो कि हमारे पास में यहाँ 45 है, तो यहाँ पे अगर मान लो 45 है, यहाँ मान लो हमारे पास कितना है 45 है, ये वाला एंगल कितना है 45 है, तो ये अपने आप कितना हो जाएगा 90 हो जाएगा। नहीं, इसका ये सेंटर क्या होता है डबल होता है। तो ये आपका था थ्योरम नंबर यानी कि 4। तो चलिए थ्योरम नंबर 5 की ओर बढ़ते हैं हम लोग। चलिए थ्योरम नंबर 5 कहाँ गई भाई, 5 कहाँ गई, आइए थ्योरम नंबर 5 देख लीजिए। इसको भी इंपॉर्टेंट मार्क कर लीजिए क्योंकि ये भी काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। क्या कह रहा है क्वेश्चन यानी कि थ्योरम नंबर 5 लिखा A B the diameter of a circle, A B यानी कि यहाँ से लेके यहाँ देख क्या है डायमीटर है सर्कल की, और कह रहा है कि and angle A C B, A C B, A C B is the angle in the semi circle. तो कह रहा है कि टू प्रूव हमें क्या करना है, मैं आपको समझाता हूँ कहता क्या है, इसलिए क्या है थ्योरम। देखो थ्योरम क्या कहती है बेटा, कह रहा कि अगर हमारे पास एक सर्कल में आपने सेमी सर्कल ले रखा है, सेमी सर्कल कब होगा, जब एक लाइन आप डायमीटर खींच दीजिए बीच से, तो जो आधा ये हो जाएगा आधा ये हो जाएगा, तो आधे वाले को बोलते हैं हम लोग क्या सेमी, और आगे सर्कल का रूप है तो इसको सर्कल बोल दो, यानी सेमी सर्कल, यानी ये वाला पोर्शन कितना है पास सेमी सर्कल है। तो ये क्या कह रहा है कि अगर बेटा सेमी सर्कल है तो सेमी सर्कल के परिधि पर यानी सरकमफ्रेंस पे जो भी यानी कि एंगल बनेगा, जो भी यानी कि जैसे मान लो कि ये डायमीटर हमारे पास हो गई, तो इस डायमीटर को बेस मानते हुए अगर मैं एक ट्रायंगल बनाऊं तो यहाँ वाला एंगल हमेशा 90 होगा। कितना होगा 90, यानी एंगल कितना होगा 90 होगा। तो वही लिखा है कि अगर हमारे पास में एक डायमीटर है तो डायमीटर वजह से आधा ही डिवाइड हो जाएगा, तो जो सेमी सर्कल में जो हमारे पास में यहाँ पे एंगल बनेगा वो कितना होगा 90 होगा। कितना होगा 90 होगा। तो लिखा A B the थ्योरम क्या है, ये देखो ध्यान से लिखा हुआ है, the angle in the semi circle is the right angle, angle in the semi circle is the right angle. मैं तो गिवन पढ़ लिया था पहले, ये नहीं, ये ऊपर वाला है। The angle in the semi circle, देखो ध्यान से ये सेमी सर्कल है, ये देखो ध्यान सेमी सर्कल है, तो सेमी सर्कल में जो भी एंगल होगा इधर राइट एंगल, यानी यहाँ पे जो भी एंगल बनेगा वो कितना बनेगा हमारे पास में, राइट एंगल बनेगा, ठीक है ना। तो ये हमारे पास राइट यानी कि नब्बे डिग्री बनेगा। तो ये थ्योरम नंबर कितनी होगी, पांच हो गई, छह की ओर बढ़ते हैं हम लोग। चलिए थ्योरम नंबर छह कहाँ गई, पहचानते हुए ये आ गई। तो चलिए इसको लॉक कर लो। ये क्या कहती है बेटा, और देखो मैं इसको समझा दूं फटाफट। देखिए जैसे मान लो ये हमारे पास क्या है, एक सर्कल है और सर्कल में मान लो ये सेंटर है, तो मैंने क्या किया यहाँ पे बेटे बना लिया, मैंने क्या एक ऐसे मान लिया यानी कि कोल्ड। तो कह रहा कि अच्छा कोल्ड से एक तो एंगल हमारे पास यहाँ पे होगा सेंटर पे, आगे कह रहा कि अगर सेम कोल्ड से मैं क्या करूं, इस सरकमफ्रेंस पे दो एंगल बनाऊं, एक ये वाला बना लिया और मान लो एक इस पॉइंट पे बना लो, तो एक ऐसे खींच लो लाइन, एक ये वाला, तो दो एंगल है, एक ये वाला तो एक एक वाला। तो कह रहा कि अगर सरकमफ्रेंस पे जो दो एंगल बने हैं, अगर वो सेम सरकमफ्रेंस सेम कोल्ड इसे बने कोल्ड से, तो ये एंगल अपने आप बराबर हो जाएंगे। जैसे मान लो इसको मैं ए बोल दूं, इसको बी बोल दूं, ये ए हमारे लिए बी, ये सी है मान लो, ये हमारे पास डी है, ये मान लो ओ है। तो मैंने क्या बताया, अगर सेम यानी कि कोल्ड है, सेम कोल्ड से सरकमफ्रेंस पे अगर दो एंगल बने तो अपने आप बराबर होंगे, यानी कि हमारे पास में ए सी जो बी है, ए सी जो बी हमारे पास एंगल है, ए क्या लिखा मैंने, ए सी बी, ठीक लिखा है, ए सी बी, ये एंगल क्या होगा, बराबर होगा किसके, ए डी बी के, यानी कि ए डी और बी के क्या हो जाएगा, ये इक्वल हो जाएगा, यानी सी वाले और बी वाले क्या हो जाएंगे, इक्वल हो जाएंगे। जैसे मान लो ये तीस एंगल है तो ये अपने आप क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। अच्छा अगर ये तीस तीस कितना होगा, ये अपने आप सिक्सटी हो जाएगा, क्योंकि ये इसका क्या बनता है, डबल बनता है। तो ये बेटा हमारे पास क्या है, थ्योरम नंबर क्या है, सिक्स है, यानी कि ये एक सर्कल है, सर्कल में कोल्ड है, तो अगर इस सेम कोल्ड से इस पर कभी भी दो एंगल बनेंगे तो ये एंगल एंगल क्या होंगे, हमेशा बराबर होंगे, यानी ये वाला एंगल और ये वाला एंगल क्या होगा, बराबर होगा। ये हमारे पास थ्योरम नंबर छः कहती है, I think समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, थ्योरम नंबर सात देखते क्या आ गई, कहाँ गई भाई थ्योरम नंबर सात हमारे पास था, सात सात सात, ये हो गई हमारे पास छः और ये हमारे पास क्या हो गई सात, यहाँ पे सात आप लोग कर लेंगे। चलिए आइए पहले इसको फिक्स कर लेते हैं इसे। चलिए तो देखिए ये हमारे पास थ्योरम नंबर सात हम लोग देखेंगे अब क्या कहती है, यहाँ पे आप सात लोग कर लेंगे। देखिए ये क्या कहता है बेटा, angle in the same segment in the circle are equal, वही बात लिखी है कि angle in the same segment of circle are equal, वही चीज लिखा है कि यहाँ पे जो ये एंगल क्या है दोनों इक्वल होंगे, वो तो सही बात है, वो तो हो ही गया। चलो आगे बढ़ो, आगे बढ़ो, ये तो हो गया, दोबारा रिपीट हो गया शायद। चलिए आ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, कहाँ गया, साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल, इसके बारे में क्या है भाई, और देखिए क्या है साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल क्या होता है बेटा, यानी कि एक सर्कल बनाओ और सर्कल में एक ऐसा क्वाड्रिलेटरल बनाओ जो सर्कल को चार पॉइंट पे क्या करे, टच करे। ये सर्कल बना लिया तो सर्कल के अंदर चार दीवारें ऐसी खड़ी करो जो सर्कल को क्या करे, सर्कल को चार पॉइंट पे जाके यानी कि क्या करे, टच करे, तो उसको बोलते हैं हम लोग साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल।
इसके बारे में कुछ एक बात है, क्या है आप पढ़ते हैं। लिखा है if the vertex of the quadrilateral whose all four vertex lies on the circle is called the cyclic, वही साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल। वही लिखा है कि एक ऐसा सर्कल बनाओ, सर्कल के अंदर एक ऐसी चार लाइनें खींचो, जो चार जो लाइनें हैं हमारे पास में सर्कल को क्या करे, चार पॉइंट पर यानी कि टच करे, तो जो आकृति बनेगी उसको क्या बोलेंगे, क्वाड यानी कि साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल पढ़ेंगे, यानी कि बोलेंगे। अब क्या लिखा हुआ है और नीचे पढ़ते हैं। अब इसमें बोला, बोला क्या क्या मैं आपको नीचे पढ़ के दिखाता हूँ। देखो जहाँ से प्रूव क्या करना है, देखिए क्या है। अब देखो थ्योरम हमारे पास क्या है, इसके ऊपर थ्योरम क्या है, तो थ्योरम क्या पढ़ना साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के बारे में, देखिए क्या पढ़ना है इसके बारे में लिखा हुआ है। तुम जाओ भाई बाहर जाओ। The sum of either pair of opposite angle of the cyclic quadrilateral vertex. क्या लिखा समझो, समझाते तुमको। जैसे मान लो कि ये हमारे पास क्या है, सर्कल है। साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल के बारे में एक बात सीखो क्या, मान लो ये सर्कल है और ये हमारे पास चार पॉइंट हमारे पास गिवन है। इन चार पॉइंट से मिलते हुए हमने क्या किया, यहाँ पे एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल खींच लिया, ये यहाँ पे टच करेगा, मैं जल्दी जल्दी बना रहा हूँ, ये यहाँ पे क्या करेगा, चारों पॉइंट पे टच करेगा। तो ये एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बना लिया। तो कह रहे हैं कि जो साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनाओगे तो ए बी सी डी मान लो इसको, तो कह रहा कि जो उनके अपोजिट वर्टिक्स हैं, अपोजिट वर्टिक्स जैसे ए का अपोजिट क्या होगा, यानी कि डी वाला, तो जो ए है और जो हमारे पास डी एंगल है, इन दोनों को अगर जोड़ोगे ना तो इनका सम 180 आएगा। कितना आएगा, 180 आएगा। यहाँ पे अपोजिट कौन है, ये दोनों है, यानी कि बी वाला और कौन वाला हमारे पास, ये सी वाला। इनको अगर जोड़ोगे तो इनका सम कितना आएगा, 180 आएगा। तो अगर हमारे पास साइक्लिक, देखो ध्यान से लिखा हुआ है ए सी, ए वाला सी वाला, इन दोनों को जोड़ोगे तो कितना आ गया, 180 आ गया। और ये देखो ध्यान से, इन दोनों को जोड़ो कितना हमारे पास आएगा, 180 आ जाएगा। तो अगर साइक्लिक हमारे पास क्वाड्रिलेटरल है तो उनके जो अपोजिट यहाँ वहाँ वाले जो अपोजिट होते हैं, अपोजिट जो वर्टिक्स होते हैं, उनका सम कितना होगा बताइए, 180 होगा। तो ये बेटा हमारे पास क्या है, ये भी हमारे पास क्या है, हो गया। तो चलिए हम लोग अगली थ्योरम देखते हैं बेटा, हो गया आपका। चलिए आगे देखिए ध्यान से, आगे क्या है बेटा, ये भी देख लीजिए क्या है, ये क्या है। अब मैं एक बात समझा देता हूँ, ये लास्ट शायद होगी। तो देख लो ध्यान से हमारे पास क्या है, ये देखो ध्यान सीधा देख लो क्या है। जैसे मान लो कि इसको पहले फिक्स कर लेते हैं, ये फिक्स कर लिया, देखिए ध्यान से अब क्या है। अब ये क्या कहता है बेटा, सीधा प्रूव क्या करना है, ये देख लो हमारे पास C B E, C B E कहाँ गया, देखिए ध्यान से C B E, C B E यानी ये बाहर वाला हमारे पास एंगल है, A D E, A D A D C है, ए डी सी यानी कि ये वाला। अब ये क्या बताता है देखो, जैसे मान लो कि हमारे पास सर्कल है और मैंने क्या किया, इस पर एक साइक्लिक क्वाड्रिलेटरल बनाया। तो अगर मैं कि-, जैसे मान लो ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये बेटा हमारे पास क्या है, डी है। तो किसी एक साइड को अगर मैं आगे बढ़ाते जाऊँ, अगर मान लो इस साइड को मैंने यहाँ तक बढ़ा दिया, तो जो ये वाला एंगल है ना बेटा, ये वाला एंगल इक्वल होगा इसके अपोजिट एंगल के, जैसे ये वाले के, यानी यहाँ पे जो एंगल ए है वो एंगल डी के क्या हो जाएगा, बराबर हो जाएगा। ये यानी कि हमारी आठवीं थ्योरम है और ये लास्ट थ्योरम है। फिर से समझा दूं, जैसे मान लीजिए ये हमारे पास है, तो इसके अंदर का मैं क्या करूं, एक साइक्लिक, यानी कि ऐसे मैं एक साइक्लिक क्या बनाऊं, एक साइक्लिक यानी क्वाड्रिलेटरल बनाऊं, तो किसी एक साइड को अगर मैं बढ़ा दूं तो उसके माध्यम से जो यहाँ पे एंगल बनेगा उसके अपोजिट वाले के बराबर होगा। जैसे मान लो ये ए है और ये बी है, तो यानी कि जो एंगल ए है वो क्या होगा, एंगल बी के क्या होगा, बराबर होगा। तो ये बेटा हमारे पास छः सात थ्योरम थी, ये हमारे पास, आप इसको नोट कर लीजिए, नोट कर लिया होगा, अच्छा नोट कर लिया, बहुत सुंदर काम किया आपने। तो देखिए ध्यान बेटा, थ्योरम हमारी थ्योरम हो गई खत्म। अब फटाका हम लोग शुरू करेंगे अपनी एक्सरसाइज यानी कि टेन पॉइंट टू, तो इसको समझ लीजिए आप, अच्छे से रिवाइज कर लीजिए। तो हम लोग शुरू करते हैं यहाँ पे अपनी एक्सरसाइज टेन पॉइंट टू।